अगर आप अच्छा क्रिकेट खेलते हैं, तो बहुत सी बुरी चीजे छुप जाती है, कपिल दे मेरे लिए हमेशा क्रिकेट का लुफ्त उठाना सबसे महत्वपूर्ण चीज रही है, ABD Villiers क्रिकेट सब कुछ नहीं है, किसी भी तरह से नहीं, लेकिन मैं जो हूँ, उसका एक बड़ा हिस्सा क्रिकेट ही है, MS थोनी मुझे हारने से नफरत है, और क्रिकेट मेरा पहला प्यार है, एक बार जब मैं मैंदान में प्रवेश करता हूँ, तो यह पूरी तरह से एक अलग प्रवेश होता है, जहां मुझे जीतने की भूख हमेशा लगी रहती है, सचिन तेंदुलकर यह उन रिगजों की निजी राय है, जिन्होंने क्रिकेट को अपना सर्वस्व मान लिया है, उनके लिए क्रिकेट केवल एक खेल नहीं, बलकि उनके जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग है, आज हम इसी क्रिकेट के इतियास के बारे में जानेंगे कैसे इस खेल ने गली से निकल कर अंतराष्टिय दरजे को प्राप्त किया, कैसे यह खेल दुनिया का दूसरा सबसे लोगपूरिय खेल बना और किस प्रकार इसने भारत में होकी को पचाड़ कर सबसे लोगपूरिय स्थान हासिल कर लिया, इनी सबी सवालों के जवाब इन जंगलों में बेडों को चराने वाले बच्चे इसे खेला करते, मुम्किन है कि क्रिकेट इनी बच्चों का इन्वेंशन था, पहले इस खेल में लकडी का बल्ला और लकडी की ही गेंद हुआ करती थी, मगर आगे चलकर इनी बच्चों ने लकडी की गेंद के बजाए उनके गोले से बने गेंद का इस्तिमाल करना शुरू कर दिया। 16 वी शताब्दी तक यह खेल केवल बच्चों में ही प्रचलित हुआ करता था। 17 वी शताब्दी की शुरुआत में क्रिकेट को वयसकों में भी खेला जाने लगा। क्रिकेट के निश्चित संदर्व दोस्तों किसी भी खेल को उसके जन्म से ही प्रसिद्धी हासिल नहीं होती। लिहाजा उसके जन्म तिथी को जानने के लिए हमें संदर्व को जानना पड़ता है। पहला संदर्व 1597 में एक आदालत के मामले में आया था। जहां एक 60 वर्षी इंसान ने रोयल ग्रामर स्कूल कॉलफिट की जमीन पर अपना दावा स्थापीत करने के लिए गवाही दी थी। इस कवाही में उसने 40 साल पहले स्कूल की जमीन पर क्रिकेट खेलने का दावा किया था। सन 1611 में सेसेक्स में दो पूरुशों को रविवार के दिन चर्च जाने के बजाए क्रिकेट खेलने के लिए गिरिफतार किया गया था। प्रस्तुत संद्रवों से हमें पता चलता है कि वाकेई में यह खेल 16 शताब्दी से खेला जा रहा है। क्रिकेट या जुवां दोस्तों आपको जानकर हिरानी होगी कि 1660 तक क्रिकेट को जुवे के रूप में देखा जाता था। यहां गैंबलर्स पैसो के बड़े-बड़े दाव लगाते और आप यकीन नहीं करोगे कि 1664 में इंग्लैंड में इसके लिए एक काउन पारित किया जिसे गैंबलिंग एक्ट कहा जाने लगा। इस एक के तहट कोई भी गैंबलर 100 पांच से जादा पैसे नहीं लगा सकता था। वर्तमान में क्रिकेट पर गैंबलिंग होना आम बात नहीं मानी जाती। जिसके उधारन हम कई बार निउज में देख चुगे है। क्रिकेट के बुनियादी नियम जैसे बैट, बॉल, स्टम्स, पिच डामेंशन्स, ओवर और आउट होने के तरीके आदिकाल से मौझूद है। मगर 1728 में इन ही नियमों को एक समझोते के तौर पर लिखा गया। जिसे Article of Agreement कहा जाने लगा। 1744 में इन ही एगरिमेंट्स का एक कानूनी दस्तावेज बनाया गया जिसे The Law of Cricket का नाम दिया गया। इस Law of Cricket के तहर खेल में अम्पायर्स का होना आनिवारे हो गया, साथ ही साथ LBW वाल नियम भी शामिल कर दिया गया। प्रस्तोत चित्र बैट के विविद्ध सोरुप को दर्शाता है बात करें सबसे पहले बैट की तो ये बिल्कुल होकी स्टिक जैसा नजर आता है बैट का इस प्रकार होने का रिजन है बॉल का अंडराम फेका जाना पहले बाल को अंडराम किया जाता था जो जमीन से घसटते हुए बल्लेबास की तरफ चाती थी और बल्लेबास बैट के निचले मुड़े हुए हिस्से की मदद से बाल को उठा कर दूर मारने की कोशिश करता अंडर आम बॉलिंग होने की वज़े से इस प्रकार की बैट होना लाजमी था आगे छल कर बॉल को अंडर आम की जगह ओवर आम फेका जाने लगा लिहाजा बैट में भी रिवालोशन दिखने लगा बॉल्स पर ओवर दोस्तों आपको यह जानकर हैरानी होगी की सबसे पहले एक ओवर में केवज चार ही बॉल्स किये जाते थे मगर 1900 में 6 बॉल्स का एक ओवर होने लगा 1922 में आस्ट्रिलिया में 8 बॉल्स का एक ओवर हुआ करता था 1924 में न्यूजलेंड और 1937 में सौथ अफ्रिका ने भी 8 बॉल्स यानी एक ओवर की नियम को लागू कर दिया 1947 में क्रिकेट के कानूनों में एक और कानून शामिल हो गया जहा कोई भी देश 6 या 8 बॉल्स पर ओवर का खेल खेल सकता था मगर यह कानून कुछ हद तक दोनों देशों में क्रिकेट को लेकर डिफरेंसेस पैदा करने वाला था लिहाजा इसे स्टैंडर्ड रखना ICC के लिए अनिवारे हो गया और 2000 में ICC ने 6 बॉल्स वाला ओवर यही कानून बना दिया टेस्ट क्रिकेट की शुरुवात टेस्ट क्रिकेट इस खेल का सबसे पहला फॉर्मैट है प्रेजेंटली इसे फर्स क्रिकेट यानि प्रतम श्रेनी क्रिकेट भी कहा जाता है England, Australia और South Africa इसे खेलने वाले सबसे पहले सदस्य थे बाद में भारत, West Indies, New Zealand और Partition के बाद पाकिस्तान इसमें शामिल हो गया 21 वी सदी की शुरुवाती दौर में श्रिलंका, जिम बॉंबे और बांगलादेश भी टेस्स क्रिकेट खेलने वाले राष्ट्र बन गए Limited Overs Cricket की शुरुवात 1960 के दशक में England के county टीमों ने टेस्स से हटकर एक नए फॉर्मेट की शुरुवात की जिसमें हर टीमों को केवल एक ही पारी खेलनी होगी, वो भी निरधारित ओवरों में Limited Overs Cricket आ जाने से इस खेल की लोग प्रियाता और भी बढ़ गई मगर पारंपारी Cricket खेलने वाले इस फॉर्मेट का निरंतर विरोध किया करते Limited Overs वाला पहला मैच मेलबर्न Cricket Ground में हुआ जो दुर्भाग्यवश बारिश की वज़े से रद्द करना पड़ा Limited Overs वाले मैच चो को आगे चल कर One Day Cricket यानी एक दिसी क्रिकेट कहा जाने लगा पहले यह 60 Overs पर इनिंग था मगर आगे चल कर इसे 50 Overs पर इनिंग कर दिया T20 Cricket की शुरुआत दोस्तों शायद किसी भरतिय को 2007 में हुआ T20 World Cup Final याद नहो जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच हुआ था यही वो साल था जब ICC ने Limited Overs में एक और नए फॉर्मेट को शामिल कर दिया था जो 20 Overs पर इनिंग का था इस नए फॉर्मेट को अब तक सबसे ज़ादा लोगप्रियाता मिली है क्यूंकि ये बेहत शॉर्ट पिरेट में खेला जाता है जहा एक टेस्ट को खत्म होने के लिए मैक्सिमम पाज दिन और वन डे को आठ से नो घंटे लगते है वही एक T20 मैज चार घंटों में समाप्त हो जाता है तो ये थी क्रिकेट की कहानी दोस्तो क्रिकेट भारत का सबसे लोगप्रिया खेल है जो गली से लेकर बड़े बड़े स्केडियम में खेला जाता है IPL यानि इंडियन प्रिमियर लीग कोई चैंपियंशिप ना होकर त्योहार सा लगता है जो हर साल लोगप्रिया होता जा रहा है आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर कमेट करना न भूले धन्यवाद